congress के वरिष्ठ नेता mani Shankar Aiyar अपने ताजा बयान को लेकर विवादों में आ गए हैं। उन्होंने चीन का जिक्र करते हुए उन्नीस सौ बासठ में हुए हमले के लिए कथित शब्द का इस्तेमाल किया। कथित शब्द मतलब चीन ने हमला नहीं किया, बल्कि ऐसा आरोप लगाया जाता है। भाजपा ने mani Shankar Aiyar की इस टिप्पणी को लेकर congress नेता पर जमकर हमला बोला। हालांकि बाद में अय्यर ने कथित शब्द का इस्तेमाल करने के लिए माफी मांगी। आपको बता दें कि congress नेता अय्यर ने मंगलवार शाम विदेशी संवाददाता क्लब में एक कार्यक्रम में किस्सा सुनाते हुए कहा था कि अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ में चीनियों ने कथित तौर पर भारत पर आक्रमण किया। अय्यर ने यह टिप्पणी नेहरू फर्स्ट रिक्रूट्स पुस्तक के विमोचन के अवसर पर दी।
In October 1962, the Chinese allegedly invaded India.
और वहीं भाजपा नेता गौरव भाटिया ने कहा कि हमारी सेना हमारा आत्मसम्मान है। उन्होंने लोकतंत्र के महापर्व के दौरान congress के पाकिस्तान कनेक्शन पर भी सवाल उठाए।
Mani Shankar Aiyar ने ही कहा था कि पाकिस्तान के पास भी एटम बॉम्ब है। अब आप बताइए, हमारा महापर्व चल रहा है, भारत का हर नागरिक जिसे भारतीय सेना पे गौरव है, हमारा आत्मसम्मान है हमारी सेना, तो ये चुनाव के समय congress पार्टी के टावर से दोनों शत्रु देशों को सिग्नल क्यों दिए जा रहे हैं? क्या ये सिग्नल इसलिए दिए जा रहे हैं, congress पार्टी जानती है कि उनका सुपड़ा साफ होने वाला है, लेकिन ये वही mani Shankar Aiyar हैं जिन्होंने पहले भी कहा था श्री narendra modi जी को हटाने के लिए पाकिस्तान को हस्तक्षेप करके मदद करनी चाहिए।